रूपवा मनवा मोहतवा, बाड़ी शेर पर सवार रूपवा मनवा मोहतवा, बाड़ी शेर पर सवार रूपवा मनवा मोहतवा। हाथ में त्रिशूल गरवा, हाथ में त्रिशूल गरवा, सोनवा के हार रूपवा मनवा मोहतवा। एक हाथे चक्र दूजे सोहे तलवरिया, भगतन के गूंजत बाटे भारी जय जय करिया। पीर बार बार के करा सुनाई कैसे बताई, केहू मन के सुने ना गुहार, केहू जाने ना असरा के दियना धो धो जरे रे तोहरा बिना, केहू माने ना असरा के दियना। धन्यवाद। ये गाना बहुत दिन में गौले रहनी जा और सड़क बाजार से हड़िया लेनी थी। मुझे लगता है कि मेरा जन्म ही हुआ था। मैंने सिर्फ काम नहीं किया, काम करने के साथ साथ जो मैंने प्रेम आपकी आंखों में देखा है अपने लिए, वो मेरे जीवन की सबसे बड़ी दौलत है। हमारी गंगोत्री इतनी बड़ी ओपनिंग के साथ शुरू होते हैं कि जो प्रेम भोजपुरी के लिए आपने दिखाया है वो शायद आने वाली 7 पीढ़ी हमारी भोजपुरी को उसको नहीं भूल पाएगी। मैं बहुत ही बहुत ही दिल से गदगद हूँ।
भूमिका, अपना एक्सपीरियंस गंगोत्री को लेकर, इस फिल्म की मेन।
जितने लोगों को यहाँ देखा, जितनी मीडिया है, उसकी जो चर्चा होगी वो निश्चित रूप से अमित जी के आने से है। तो हम नकार नहीं सकते उनकी उपस्थिति को। और उन्होंने मात्र एक Actor की तरह काम नहीं किया है, उन्होंने Actor के साथ साथ एक ऐसे बड़े भाई के रूप में काम किया है जो भोजपुरी अवधि क्षेत्र से ताल्लुक़ रखता है। ये बहुत खास बात है।
उन्होंने मंच पे आपको छोटे भाई का दर्जा कर
<laughs> उसके लिए शब्द नहीं मेरे पास। जब वो मुझे बाहों में भर के कहें कि ये मैं छोटा भाई स्वीकार करता हूँ, और उनसे पहले जया भाभी मुझे देवर स्वीकार कर चुकी हैं, तो मुझे ऐसा लगा कि Manoj Tiwari जो कभी-कभी, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं सही में कभी एक बार सपना देखा था कि मैं अमित जी के घर में गया हूँ और अमित जी अभिषेक को बोल रहे हैं कि जरा सा इनका ध्यान रखना, और वही सपना 4 साल बाद मेरा सच होता है। अभी जब वो आए तो ऐश्वर्या जी से पूछ रहे थे कि आप इनको जानती हो? मैं पूछ रहा हूँ, Aishwarya Rai से Amitabh Bachchan जी पूछे तुम Manoj Tiwari को जानती हो? इससे बड़ा सम्मान Manoj Tiwari के लाइफ में कुछ नहीं हो सकता।
चलिए मनोज जी, इस फिल्म का
गाना है हम लोगों का, हर नई सड़क बाजार से हड़िया ले ली तीन, नई सड़क बाजार से हड़िया ले ली तीन, एगो टूटल एगो फूटल एगो रहे पेनी बीन, भैया रहे पेनी बीन, जौन रहे पेनी बीन ओमे चाउर पकैली तीन, एगो कांचा एगो पाका एगो चुरबे नाही कीन, काका चुरबे नाही कीन। अब हमनी के चुरावल जाई हमारे Amitabh Bachchan जी, हम लोग मिल के गाना गाए हैं, सुदेश भोसले जी, तीनों आदमी, और मैं समझता हूँ गंगोत्री हमारे दर्शकों को बहुत पसंद आएगी। ओपनिंग से हम नहीं अपनी सफलता मान रहे हैं, 100% ओपनिंग हो, लेकिन हमारी सफलता तब होगी जब हम इस फिल्म को आज के दौर में भी 450 दिन तक चले, तो फिर हम जाके छठ माई के अगले साल पर्व रखब। <laughs>